World cup 2023 के points table में एक ऐसी टीम है जो लगातार बॉटम पर बनी हुई है, जिनका परफॉर्मेंस लगातार खराब रहा है, और वो और कोई नहीं, हमारी डिफेंडिंग चैंपियंस England है। अब England के इतने खराब सीजन का रीजन क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में। Hello and welcome to India.com, मेरा नाम है अभिषेक। अब देखिए, England अपना पिछला मुकाबला Sri Lanka से बेहद बुरी तरीके से हारा, आठ विकेट से हारा, और उन्होंने लगातार अपनी पांचवी हार झेली Sri Lanka से इन World Cup. पर England के इतने बुरे सीजन का रीजन ये है कि England पिछले कुछ सालों में ओडीआई cricket खेला ही नहीं है, उन्हें 50 ओवर cricket का एक्सपीरियंस ही नहीं है। और ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं, ये स्टैट्स और फिगर्स कह रहे हैं। जब England ने 2019 World Cup जीता था तो उससे पहले चार साल यानी 2015 से 2019 के बीच में England ने 88 ओडीआईज खेले थे, अट्ठासी ओडीआईज। और वहीं World Cup जीतने के बाद 2019 से 2023 के बीच में England ने मात्र 42 ओडीआई खेले हैं, यानी 42 ओडीआईज। इसका मतलब सीधा यह है कि हाफ से भी कम। England का जो स्क्वाड है उन्हें ओडीआई cricket खेलने का एक्सपीरियंस ही नहीं है, वो सारे टी ट्वेंटी cricket खेलते हैं। और कुछ ऐसा ही होता है जब आप एक टी ट्वेंटी cricket नेशन को अचानक से या टी ट्वेंटी cricket टीम को अचानक से World Cup में ले आते हो तो उसका रिजल्ट क्या होता है ये हमने इस World Cup में देख लिया। सबसे बड़े एग्जाम्पल joe root 2019 World Cup में England के लिए टॉप स्कोरर थे, सबसे ज्यादा रन उन्होंने बनाए थे। और World Cup खत्म होते ही joe root ने 2019 World Cup से 2023 World Cup के बीच में सिर्फ और सिर्फ 19 ओडीआईज। joe root ने खुद ये कहा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि अगर उनकी टीम ओडीआई cricket खेलेगी ही नहीं तो ये पता ही नहीं होगा कि उनकी टीम में कौन से खिलाड़ी अच्छे हैं, कौन से खिलाड़ी बुरे हैं ओडीआई cricket के लिए, और किन को वो चूज करें World Cup 2023 के स्क्वाड में। अब England का ये एक बेहद बड़ा रीजन है इस खराब परफॉर्मेंस के लिए। प्लस उनके मेन प्लेयर Ben stokes, जिन्होंने 2019 World Cup फाइनल जिताया था England को, उन्होंने तो ओडीआई cricket से रिटायरमेंट ही ले लिया है, उन्होंने अपना करियर ही खत्म कर दिया ओडीआई cricket में। वो सिर्फ टेस्ट cricket की तरफ फोकस है या वो टी ट्वेंटी cricket खेलते हैं। तो England की हालत इस टाइम पे बेहद खराब है, और वो किसी और की वजह से नहीं, England की टीम मैनेजमेंट की वजह से है। और England का जो ओडीआई cricket ना खेलने का एक डिसीजन है शायद उसकी वजह से भी है। कमाल की बात इसमें यह है कि इस World Cup के बाद भी ऐसा होता बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है कि England ओडीआई cricket को प्रायोरिटाइज करे या England ओडीआई cricket को थोड़ा बढ़ावा दे, क्योंकि इनके बाद जो इनकी सीरीज है वो सारी टी ट्वेंटी cricket की सीरीज है। और इसमें सिर्फ और सिर्फ गलती टीम मैनेजमेंट की नहीं है, पर पूरी दुनिया में जो टी ट्वेंटी cricket को बढ़ावा देते हुए हम ओडीआई cricket खत्म करते जा रहे हैं उसकी भी है। और England ये कहता है कि हम अपनी जगह सही है, ओडीआई cricket आप चार साल में एक बार खेलते हो, टी ट्वेंटी cricket चलते ही रहते हैं, तो इसलिए हम टी ट्वेंटी cricket को बढ़ावा देते हैं। अब इस World Cup में England का क्या होगा वो हम सबने देख ही लिया है। मुझे लगता नहीं है कि वो सेमीफाइनल तक जा पाएंगे। अगर कुछ परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन कुछ चले या कुछ चमत्कार हो गया तो आप England को सेमीफाइनल में देखोगे, वरना फिलहाल के लिए England World Cup की सेमीफाइनल रेस से ऑलमोस्ट बाहर हो चुका है। बाकी सारी अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी सिर्फ और सिर्फ India.com पर।